ओम शांति। आज बाप दादा के 1 सितंबर 2020 के मधुर महावाक्य सुनते हैं और आज की मुरली में बाप दादा ने कर्म, अकर्म, विकर्म की वो ये गति समझाई है। तो सुनते हैं बाप दादा के मधुर महावाक्य। ओम शांति। मीठे बच्चे, बाप आए हैं तुम्हें कर्म, अकर्म, विकर्म की गुह्य गति सुनाने। जब आत्मा और शरीर दोनों पवित्र है तो कर्म अकर्म होते हैं, पतित होने से विकर्म होते हैं। aaj ki murli का प्रश्न है, आत्मा का कट अर्थात जंग चढ़ने का कारण क्या है? कट चढ़ी हुई है तो उसकी निशानी क्या है? बाबा कहे, आत्मा पर जंग चढ़ने का कारण क्या है और कट चढ़ी हुई है तो उसकी निशानी क्या होगी? उत्तर है, कट चढ़ने का कारण है विकार। पतित बनने से ही कट चढ़ती है। अगर अभी तक कट चढ़ी हुई है तो उन्हें पुरानी दुनिया की कशिश होती रहेगी। यह उसकी निशानी कि अगर कट चढ़ी हुई है तो उन्हें पुरानी दुनिया की कशिश होती रहेगी। बुद्धि क्रिमिनल तरफ जाती होगी। बाबा कहे बुद्धि क्रिमिनल तरफ जाती रहेगी, याद में रह नहीं सकेंगे। तो तीन निशानियां बाबा ने बताई कि कट चढ़ी हुई है तो पुरानी दुनिया का आकर्षण होगा, बुद्धि क्रिमिनल की तरफ जाती रहेगी और याद में रह नहीं सकेंगे। ओम शांति। बच्चे इसका अर्थ तो समझ गए हैं। ओम शांति कहने से ही ये निश्चय हो जाता है कि हम आत्माएं यहाँ की रहवासी नहीं है, हम तो शांति धाम की रहवासी है। हमारा स्वधर्म शांत है। जब घर में रहते हैं फिर यहाँ आकर पाठ बजाते हैं, क्योंकि शरीर के साथ कर्म करना पड़ता है। कर्म होता है एक अच्छा, दूसरा बुरा। कर्म बुरा होता है रावण राज्य में।
रावण राज्य में सबके कर्म विकर्म बन गए हैं। एक भी मनुष्य नहीं जिससे विकर्म न होता हो। मनुष्य तो समझते हैं, साधु संन्यासी आदि से विकर्म नहीं हो सकता, क्योंकि वह पवित्र रहते हैं, संन्यास किया हुआ है। वास्तव में पवित्र किसको कहा जाता है ये बिल्कुल नहीं जानते हैं। कहते भी है हम पतित है, पतित पावन को बुलाते हैं। जब तक वह न आए तब तक दुनिया पावन बन नहीं सकती। यहाँ यह पतित पुरानी दुनिया है, इसलिए पावन दुनिया को याद करते हैं। पावन दुनिया में जब जाएंगे तो पतित दुनिया को याद नहीं करेंगे। वह दुनिया ही अलग है। हर एक चीज नई फिर पुरानी होती है ना। नई दुनिया में एक भी पतित हो न सके। तो कर्म और मनुष्य के पतित या पावन होने का बहुत गहरा संबंध है। तो बाबा कहे नई दुनिया में एक भी पतित हो न सके। नई दुनिया का रचयिता है परमपिता परमात्मा, वही पतित पावन है। उनकी रचना भी जरूर पावन होनी चाहिए। पतित सो पावन, पावन सो पतित, यह बातें दुनिया में किसकी बुद्धि में बैठ न सके। कल्प कल्प बाप ही आकर समझाते हैं। तुम बच्चों में भी कई निश्चय बुद्धि होकर फिर संशय बुद्धि हो जाते हैं। माया एकदम हप कर लेती है। तुम महारथी हो ना, महारथियों को ही भाषण पर बुलाते हैं। महाराजाओं को भी समझाना है। तुम ही पहले पावन पूज्य थे, अभी तो यह है पतित दुनिया। पावन दुनिया में भारतवासी ही थे। तुम भारतवासी आदि सनातन देवी देवता धर्म के डबल सिरताज संपूर्ण निर्विकारी थे।
महारथियों को तो ऐसे समझाना होगा ना। बाबा ने बच्चों को आज किस दृष्टि से देखा कि सभी बच्चे महारथी हैं। तो बाबा कहे कोई भी हो, महाराजा हो या कोई भी हो, सबको जाकर के समझाना है। और समझाना है कि कैसे देवी देवताएं डबल सिरताज थे। इस नशे से समझाना होता है। भगवान वाच काम चिता पर बैठ सांवरे बन जाते हैं, फिर ज्ञान चिता पर बैठने से गोरा बनेंगे। अब जो भी समझाते हैं वह तो काम चिता पर बैठ न सके, परंतु ऐसे भी है जो औरों को समझाते समझाते काम चिता पर बैठ जाते हैं। आज ये समझाते कल विकार में गिर पड़ते। माया बड़ी जबरदस्त है, बात मत पूछो। औरों को समझाने वाले खुद काम चिता पर बैठ जाते हैं, फिर पछताते हैं ये क्या हुआ। बॉक्सिंग है ना, स्त्री को देखा और कशिश आई, काला मुंह कर दिया। माया बड़ी दुस्तर है। प्रतिज्ञा कर और फिर गिरते हैं तो कितना सौ गुना दंड पड़ जाता है। वह तो जैसे शूद्र समान पतित हो गया, गाया भी हुआ है अमृत पीकर, फिर बाहर में जाए दूसरों को सताते थे, गंद करते थे। ताली दो हाथ से बजती है, एक से तो बज न सके, दोनों खराब हो जाते हैं। फिर कोई तो समाचार देते हैं, कोई फिर लज्जा के मारे समाचार ही नहीं देते हैं। समझते हैं कहाँ ब्राह्मण कुल में नाम बदनाम न हो जाए। युद्ध में कोई हारते हैं तो हाहाकार हो जाता है। अरे इतने बड़े पहलवान को भी गिरा दिया। ऐसे बहुत एक्सीडेंट होते हैं। माया थप्पड़ मारती है। बहुत बड़ी मंजिल है ना। अब तुम बच्चे समझते हो जो सतु प्रधान गोरे थे वही काम चिता पर बैठने से काले तमो प्रधान बने हैं। राम को भी काला बनाते, चित्र तो बहुतों के काले बनाते हैं, परंतु मुख्य की बात समझाई जाती है। यहाँ भी रामचंद्र का काला चित्र है, उनसे पूछना चाहिए।
माउंट आबू में रघुनाथ जी का मंदिर है, तो बाबा कहे यहाँ भी रामचंद्र का काला चित्र है। उनसे पूछना चाहिए काला क्यों बनाया है? कह देंगे यह तो ईश्वर की भावी, यह तो चलता आता है, क्यों होता क्या होता यह कुछ नहीं जानते। अब तुमको बाप समझाते हैं, काम चिता पर बैठने से पतित दुखी वर्थ नॉट ए पेनी बन जाते हैं। वह है निर्विकारी दुनिया, यह है विकारी दुनिया। तो ऐसे ऐसे समझाना चाहिए। यह सूर्यवंशी, यह चंद्रवंशी, फिर वैश्यवंशी बनना ही है। वाम मार्ग में आने से फिर वह देवता नहीं कहलाते। जगन्नाथ के मंदिर के, बाबा कहे जगन्नाथ के मंदिर में ऊपर में देवताओं का कुल दिखाते हैं। ड्रेस देवताओं की है, एक्टिविटी बड़ी गंदी दिखाते हैं। बाप जिन बातों पर अटेंशन खिंचवाते हैं ध्यान देना चाहिए। मंदिरों में बहुत सर्विस हो सकती है। श्रीनाथ द्वारे में भी समझा सकते हैं। पूछना चाहिए इनको काला क्यों बनाया है। यह समझाना तो बहुत अच्छा है। वह है गोल्डन एज, यह है आयरन एज। कट चढ़ जाती है ना, आयरन एज में कट चढ़ जाती है ना। अभी तुम्हारी कट उतर रही है। जो याद ही नहीं करते तो कट भी नहीं उतरती। बहुत कट चढ़ी हुई होगी तो उसे पुरानी दुनिया की कशिश होती रहेगी। सबसे बड़ी कट चढ़ती ही है विकारों से। पतित भी उनसे बने हैं। अपनी जांच करनी है, हमारी बुद्धि क्रिमिनल तरफ तो नहीं जाती। अच्छे अच्छे फर्स्ट क्लास बच्चे भी फेल हो पड़ते हैं। अभी तुम बच्चों को यह समझ मिली है, मुख्य बात है ही पवित्रता। शुरू से लेकर इस पर ही झगड़े चलते आए। बाप ने ही यह युक्ति रची। सब कहते थे हम ज्ञान अमृत पीने जाते हैं। ज्ञान अमृत है ही ज्ञान सागर के पास। शास्त्र पढ़ने से तो कोई पतित से पावन बन नहीं सकते। पावन बन फिर पावन दुनिया में जाना है।
यहाँ पावन बन फिर कहाँ जाएंगे? बाबा कहे यहाँ पावन बन फिर कहाँ जाएंगे? लोग समझते हैं फलाने ने मोक्ष को पाया, उनको क्या पता अगर मोक्ष को पा लिया फिर तो उनका क्रिया कर्म आदि भी नहीं कर सकते। यहाँ ज्योत आदि जगाते हैं कि उनको कोई तकलीफ न हो, अंधियारे में ठोकर न खाए। बाबा कहे इसीलिए लोग ज्योत जगाते हैं, अंधियारे में ठोकरें न खाए। आत्मा तो एक शरीर छोड़ दूसरा जाकर लेती है। एक सेकंड की बात है, अंधियारा फिर कहाँ से आया? यह रस्म चली आती है, तुम भी करते थे, अब कुछ नहीं करते। तुम जानते हो शरीर तो मिट्टी हो गया, वहां ऐसी रस्म रिवाज होती नहीं। आजकल रिद्धि सिद्धि की बातों में कुछ रखा नहीं है। समझो कोई को पंख आ जाते हैं, उड़ने लगते हैं, फिर क्या उससे फायदा क्या मिलेगा? बाबा कहे मान लो किसी को पंख आ जाए, उड़ने लग जाए, लेकिन क्या हुआ, फायदा क्या, क्या मिलेगा? बाप तो कहते हैं मुझे याद करो तो विकर्म विनाश होंगे। यह योग अग्नि है जिससे पतित से पावन बनेंगे। नॉलेज से धन मिलता है, योग से एवर हेल्दी पवित्र, ज्ञान से एवर वेल्दी धनवान बनते हैं। योगी की आयु हमेशा बड़ी होती है, भोगी की कम। कृष्ण को योगेश्वर कहते हैं। ईश्वर की याद से कृष्ण बना है, उनको स्वर्ग में योगेश्वर नहीं कहेंगे, वह तो प्रिंस है। स्वर्ग में तो वो प्रिंस है और संगम पर वह योगेश्वर बनते हैं। तो बाबा कहे ईश्वर की याद से कृष्ण बना है, उनको स्वर्ग में योगेश्वर नहीं कहेंगे, वह तो प्रिंस है। पास्ट जन्म में ऐसा कर्म किया है जिससे यह बना है। कर्म अकर्म विकर्म की गति भी बाप ने समझाई है। आधा कल्प है राम राज्य, आधा कल्प है रावण राज्य। विकार में जाना यह है सबसे बड़ा पाप। सब भाई बहन है ना, आत्माएं सब भाई भाई है। भगवान की संतान होकर फिर क्रिमिनल असॉल्ट कैसे करते हैं?
हम बी के विकार में जा नहीं सकते। बाबा कहे हम ब्रह्मा कुमार कुमारियां विकार में जा नहीं सकते, इस युक्ति से ही पवित्र रह सकते हैं। ये स्मृति कहो, ये जागृति कहो, इससे बाबा का पवित्र रह सकते हैं। तुम जानते हो अभी रावण राज्य खत्म होता है, फिर हर एक आत्मा पवित्र बन जाती है। उसको कहा जाता है घर घर में सोजरा। तुम्हारी ज्योति जगी हुई है। ज्ञान का तीसरा नेत्र मिला है। सतयुग में सब पवित्र ही रहते हैं, यह भी तुम अभी समझते हो। दूसरों को समझाने की बच्चों में नंबरवार ताकत रहती है, नंबरवार याद में रहते हैं। राजधानी कैसे स्थापन होती है, कोई की बुद्धि में ये नहीं होगा। तुम सेना हो ना, जानते हो याद के बल से पवित्र बन हम राजा रानी बन रहे हैं। फिर दूसरे जन्म में गोल्डन स्पून इन माउथ होगा। बड़ा इम्तिहान पास करने वाले मर्तबा भी बढ़ा पाते हैं। फर्क पड़ता है ना, जितनी पढ़ाई उतना सुख। यह तो भगवान पढ़ाते हैं। यह नशा चढ़ा हुआ रहना चाहिए। चोब चीनी अर्थात ताकत का माल मिलता है। चोब चीनी यानी ताकत की चीज किसी को खिलाए तो कैसे ताकत आ जाती है, तो ताकत का माल मिलता है। भगवान बिगर ऐसे भगवान भगवती कौन बनाएंगे? तुम अभी पतित से पावन बन रहे हो, फिर जन्म जन्मांतर के लिए सुखी बन जाएंगे, ऊंच पद पाएंगे। पढ़ते पढ़ते फिर गंदे बन जाते हैं। देह अभिमान में आने से फिर ज्ञान का तीसरा नेत्र बंद हो जाता है। माया बड़ी जबरदस्त है। बाप खुद कहते हैं बड़ी मेहनत है, मैं कितनी मेहनत करता हूँ। ब्रह्मा बाबा भी अपना अनुभव बताते कि बाबा कहे मैं कितनी मेहनत करता हूँ, ब्रह्मा के तन में आकर, लेकिन समझकर फिर भी कह देते ऐसे थोड़ी हो सकता है।
शिव बाबा आकर पढ़ाते हैं, हम नहीं मानते। यह चालाकी है, ऐसे भी बोल देते हैं। यानी शिव बाबा ब्रह्मा तन में आकर के इतनी मेहनत करते पढ़ाते हैं, तो भी कई ऐसे हैं जो कह देते यह तो कैसे हम माने शिव बाबा आकर पढ़ाते हैं, ये शायद इनकी चालाकी हो, राजाई तो स्थापन हो ही जाएगी। बाबा कहे कोई माने या न माने, लेकिन राजाई तो स्थापन हो ही जाएगी। कहते हैं ना, सच की बेड़ी हिलती है परंतु डूबती नहीं है। कितने विघ्न पड़ते हैं, विघ्न तो आने ही है, विघ्न न आए इतनी सरलता से कोई नई दुनिया स्थापन हो जाए ऐसा नहीं होता है। तो बाबा कहे कोई माने या न माने, लेकिन नई दुनिया तो आनी ही है। भले ये नाव हिलेगी डोलेगी लेकिन डूब नहीं सकती है, चाहे कितने भी विघ्न पड़े। अच्छा, मीठे मीठे सिकिलधे नूरे रत्न श्याम से सुंदर बनने वाली आत्माओं प्रति मात पिता बाप दादा का दिल व जान सिक व प्रेम से याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम सभी रूहानी बच्चों की रूहानी माता पिता बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते नमस्ते। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया। मुरली से धारणा के लिए मुख्य सार है। पहली पॉइंट, योग की अग्नि से विकारों की जंग को उतारना है। योग की अग्नि से विकारों की जंग या कट को उतारना है। अपनी जांच करनी है कि हमारी बुद्धि क्रिमिनल तरफ तो नहीं जाती है। दूसरी पॉइंट, निश्चय बुद्धि बनने के बाद फिर कभी किसी भी बात में संशय नहीं उठाना है। विकर्मों से बचने के लिए कोई भी कर्म अपने स्वधर्म में स्थित होकर बाप की याद में करना है। जब स्वधर्म में स्थित होकर के कोई भी कर्म करते तो वह कर्म श्रेष्ठ कर्म बन जाता है। aaj ki murli से वरदान है, सर्व प्राप्तियों के अनुभव द्वारा, सर्व प्राप्तियों के अनुभव द्वारा पावरफुल बनने वाले सदा सफलता मूर्त भव।
विस्तार है, जो सर्व प्राप्तियों के अनुभवी मूर्त है वह पावरफुल है। ऐसी पावरफुल सर्व प्राप्तियों की अनुभवी आत्माएं ही सफलता मूर्त बन सकती है, क्योंकि अभी सर्व आत्माएं ढूंढेंगी कि सुख शांति के मास्टर दाता कहाँ है। तो जब आपके पास सर्व शक्तियों का स्टॉक होगा तब तो सबको संतुष्ट कर सकेंगे। जैसे आजकल एक ही स्टोर में सब चीजें मिल जाती है, ऐसे आपको भी बनना है कि सर्व प्राप्तियों का अनुभव का स्टॉक। ऐसे नहीं सहन शक्ति हो, सामना करने की नहीं, सर्व शक्तियों का स्टॉक चाहिए, तब सफलता मूर्त बन सकेंगे। आज का स्लोगन है, मर्यादाएं ही ब्राह्मण जीवन के कदम है। कदम पर कदम रखना माना मंजिल के समीप पहुंचना। मर्यादाएं ही ब्राह्मण जीवन के कदम है और ऐसे कदम पर कदम रखना माना मंजिल के समीप पहुंचना। अच्छा, आज के मुरली में मातेश्वरी जी के अनमोल महावाक्य सुनते हैं और मातेश्वरी जी ने विशेष पुरुषार्थ और प्रारब्ध का बना हुआ अनादि ये ड्रामा है, इस विषय पर कुछ विशेष बातें बताई। तो पुरुषार्थ और प्रारब्ध का बना हुआ अनादि ड्रामा, तो मातेश्वरी जी ने महावाक्य उच्चारे, पुरुषार्थ और प्रारब्ध दो चीज है। पुरुषार्थ से प्रारब्ध बनती है। यह अनादि सृष्टि का चक्र फिरता रहता है। जो आदि सनातन भारतवासी पूज्य थे वही फिर पुजारी बने, फिर वही पुजारी पुरुषार्थ कर पूज्य बनेंगे। यह उतरना और चढ़ना अनादि ड्रामा का खेल बना हुआ है। तो फिर किसी जिज्ञासु ने मातेश्वरी जी से प्रश्न किया, मातेश्वरी मेरा भी यह प्रश्न उठता है कि जब ये ड्रामा ऐसा बना हुआ है तो फिर अगर ऊपर चढ़ना होगा तो आप ही चढ़ेंगे, फिर पुरुषार्थ करने का फायदा ही क्या? पुरुषार्थ करने का फायदा ही क्या हुआ? जो चढ़ेंगे फिर भी गिरेंगे, फिर इतना पुरुषार्थ ही क्यों करें?
मातेश्वरी, आपका कहना है कि ये ड्रामा हूबहू रिपीट होता है, तो क्या ऑलमाइटी परमात्मा सदा ऐसे खेल को देख खुद थकता नहीं है? जैसे चार ऋतुओं में सर्दी गर्मी आदि का फर्क रहता है, तो क्या इस खेल में फर्क नहीं पड़ेगा? तो मातेश्वरी जी ने उत्तर दिया, बस यही तो खूबी है इस ड्रामा की, हूबहू रिपीट होता है। और इस ड्रामा में और भी खूबी है जो रिपीट होते हुए भी नित्य नया लगता है। पहले तो अपने को भी यह शिक्षा नहीं थी, लेकिन जब नॉलेज मिली तो जो जो भी सेकंड बाय सेकंड चलता है, भल हूबहू कल्प पहले वाला चलता है, परंतु जब उनको साक्षी समझ देखते हैं तो नित्य नया समझते हैं। अभी सुख दुख दोनों की पहचान मिल गई, इसीलिए ऐसे नहीं समझना अगर फेल होना ही है तो फिर पढ़े ही क्यों नहीं। फिर तो ऐसे भी समझे अगर खाना मिलना होगा तो आप ही मिलेगा, फिर इतनी मेहनत कर कमाते ही क्यों हो। वैसे हम भी देख रहे हैं अब चढ़ती कला का समय आया है, वही देवता घराना स्थापन हो रहा है, तो क्यों न अभी ही वो सुख ले लेवे। जैसे देखो, अब कोई जज बनना चाहता है तो जब पुरुषार्थ करेगा तब उस डिग्री को हासिल करेगा ना। अगर उसमें फेल हो गया तो मेहनत ही बर्बाद हो जाती है। परंतु इस अविनाशी ज्ञान में फिर ऐसा नहीं होता, जरा भी इस अविनाशी ज्ञान का विनाश नहीं होता। करके इतना पुरुषार्थ न कर दैवी रॉयल घराने में न भी आवे, परंतु अगर कम पुरुषार्थ किया तो भी उस सतयुगी दैवी प्रजा में आ सकते हैं। परंतु पुरुषार्थ करना अवश्य है, क्योंकि पुरुषार्थ से ही प्रारब्ध बनेगी। बलिहारी पुरुषार्थ की गाई हुई है।
फिर मातेश्वरी जी ने ये ईश्वरीय नॉलेज सर्व मनुष्य आत्माओं के लिए है, उस बात को समझाते हुए कहा, पहले पहले तो अपने को एक मुख्य पॉइंट ख्याल में अवश्य रखनी। जब इस मनुष्य सृष्टि झाड़ का बीज रूप परमात्मा है, तो उस परमात्मा द्वारा जो नॉलेज प्राप्त हो रही है वह सब मनुष्य के लिए जरूरी है। सभी धर्म वालों को ये नॉलेज लेने का अधिकार है। भल हरेक धर्म की नॉलेज अपनी अपनी है, हर एक का शास्त्र अपना अपना है, हर एक की मत अपनी अपनी है, हर एक का संस्कार अपना अपना है, लेकिन ये नॉलेज सबके लिए है। भल वो इस ज्ञान को न भी उठा सके, हमारे घराने में भी न आवे, परंतु सबका पिता होने कारण उनसे योग लगाने से फिर भी पवित्र अवश्य बनेंगे। इस पवित्रता के कारण अपने ही सेक्शन में पद अवश्य पाएंगे, क्योंकि योग को तो सभी मनुष्य मानते हैं। बहुत मनुष्य ऐसे कहते हैं, हमें भी मुक्ति चाहिए, मगर सजाओं से छूट मुक्ति होने की शक्ति भी इस योग द्वारा ही मिल सकती है। अच्छा, ओम शांति।
To watch Peace of Mind channel videos on YouTube, subscribe us on youtube.com slash TV Peace of Mind. Just a click for a peaceful life.